नमस्कार दोस्तों, तो फिर से एक बार आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम आपको Enerdyna Advance Liquid के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, इस लिक्विड के नाम से ही पता चलता है Enerdyna एडवांस, यानी कि यह एक ऊर्जा का बूस्टर है, एनर्जी बूस्टर है। तो दोस्तों, इस लिक्विड का इस्तेमाल निगेटिव एनर्जी बैलेंस में हो गया, दूध बढ़ाने के लिए हो गया, कीटोसिस बीमारी में हो गया, तो इन सभी के बारे में हम आपको डिटेल से जानकारी इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, बीच में मत छोड़िए, ताकि आपको भी Enerdyna Advance Liquid के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, Enerdyna Advance liquid vet Mankind company का आता है। इसमें आपको 500 एम एल और 1 लीटर तक की बॉटल मिल जाती है और इसमें एनरडायना प्लेन भी लिक्विड आता है। अब बात करते हैं इसमें कौन-कौन से घटक मौजूद है। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें पर 1 लीटर बॉटल में प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल है, प्यूरिफाइड हनी यानी कि शुद्ध शहद है, इसके बाद बायोएक्टिव क्रोमियम है, नायासिन है, ऑलिव ऑयल है, कैल्शियम फॉस्फेट है, प्यूरेरिया मिरिफिका एक्सट्रैक्ट है, अश्वगंधा एक्सट्रैक्ट है, सफ़ेद मुसली एक्सट्रैक्ट है, पेनेक्स जिंसेंग लिक्विड एक्सट्रैक्ट और लास्ट में इसमें प्यूरिफाइड वाटर शामिल है। तो आप अगर इसकी कॉम्बिनेशन देखें, इस लिक्विड के कॉम्बिनेशन, तो इसमें दोस्तों आपको विटामिन ए नज़र आएंगे, आयुर्वेदिक हर्ब्स नज़र आएंगे, उसके साथ प्रोपाइलिन ग्लाइकोल और प्यूरिफाइड हनी यानी कि शुद्ध शहद इसमें शामिल है। अब बात करेंगे इस लिक्विड के फ़ायदे और इसको पशुओं को कब दिया जाता है, कब दिया जाना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं निगेटिव एनर्जी बैलेंस में इस लिक्विड का इस्तेमाल। तो दोस्तों, आपके जो दुधारू पशु होते हैं उनको शुरू शुरू में लैक्टेशन के दौरान, स्तनपान के दौरान निगेटिव एनर्जी बैलेंस की समस्या देखने को मिलती है। निगेटिव एनर्जी बैलेंस में क्या हो जाता है कि पशुओं के शरीर को ऊर्जा की जितनी ज़रूरत होती है, पशु जितनी ऊर्जा खर्च करता है उसके मुताबिक उनको ऊर्जा नहीं मिल पाती है। तो उसके क्या कारण क्या हो जाता है कि पशु निगेटिव एनर्जी बैलेंस में चला जाता है। तो निगेटिव एनर्जी बैलेंस में क्या हो जाता है कि पशुओं का दूध कम हो जाता है, पशु खाता पीता कम है, पशु बहुत ही कमज़ोर फील करता है। तो निगेटिव एनर्जी बैलेंस में इस ये जो लिक्विड आते हैं एनर्जी बूस्टर, इनका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद दोस्तों, Enerdyna Advance Liquid प्रारंभिक स्तनपान के दौरान ऊर्जा की मांग को भी पूरा करता है। दोस्तों, क्या हो जाता है कि पशु जब भी ब्याता है तो ब्याने के बाद पशुओं को कमजोरी आ जाती है। तो उस दौरान पशु लैक्टेशन के दौरान पशुओं को ऊर्जा की जो ज़्यादा ज़रूरत लगने लगती है, तो उस स्थिति में ये लिक्विड क्या करता है कि पशुओं को जितनी ऊर्जा लगती है उसकी मांग जो है, उसकी डिमांड डिमांड को ये पूर्ण करता है। तो पशु ब्याने के बाद भी इस लिक्विड का इस्तेमाल किया जाता है पशुओं के शरीर के शरीर को तेज़ी से ऊर्जा मिलने के लिए। उसके बाद दोस्तों, यह लिक्विड कीटोसिस को रोकने में भी मदद करता है। दोस्तों, कीटोसिस एक मेटाबॉलिक डिजीज़ है। कीटोसिस में शरीर में ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाती है। कीटोसिस बीमारी में पशु सूखा चारा खाता है, हरा चारा नहीं खाता है। पशुओं का दूध उत्पादन कम हो जाता है। पशुओं की हड्डियां चमड़ी से चिपकी दिखाई देती है।
और पशुओं के शरीर में कीटोन बॉडीज़ एक्यूमुलेट होती है उनके मूत्र में और खून में। तो कीटोसिस बीमारी में शरीर में ग्लूकोज का स्तर बढ़ाने के लिए इस तरह के जो लिक्विड आते हैं एनर्जी बूस्टर, इनका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं नकारात्मक ऊर्जा संतुलन के कारण दूध उत्पादन में गिरावट आती है तो उसको रोकने में भी यह लिक्विड मदद करता है। दोस्तों, पशु अगर नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में चला गया है तो उसका पहला सिम्टम होता है पशुओं का दूध उत्पादन में कमी। तो उसके दौरान पशुओं का दूध उत्पादन में कमी को आने की यह लिक्विड रोकता है, यानी कि दूध उत्पादन अगर कम होता है तो उस दौरान ये लिक्विड क्या करता है कि पशु का दूध उत्पादन बढ़ाने में मदद करता है। दोस्तों, आप अगर इस लिक्विड का इस्तेमाल आपके पशुओं का दूध बढ़ाने के लिए करना चाहते हैं, पशुओं का दूध अगर डाउन हो रहा है तो उस स्थिति में भी आप इस लिक्विड का इस्तेमाल कर सकते हैं। 10 से 20 दिन आप इस लिक्विड का इस्तेमाल करेंगे तो पशुओं का दूध अच्छी तरह से बढ़ सकता है। उसके बाद दोस्तों, एनर्जी के लिए यह बहुत ही अच्छा लिक्विड है। जो कमज़ोर पशु होते हैं, जिनके ऊपर, जिनके शरीर के ऊपर हड्डियाँ दिखाई देती है, जो पशु होते हैं उनके शरीर के ऊपर बिल्कुल ही फैट नहीं होता है, तो उन पशुओं में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दुबले और पतले जो पशु होते हैं उनको भी सुदृढ़ होने के लिए इस लिक्विड का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं इसके डोसेज के बारे में। तो दोस्तों, इसके ऊपर डोसेज बताया है 200 मिली डेली फॉर फाइव डेज़, यानी कि 200 मिली डेली ये लिक्विड प्रति प्रतिदिन ऐसे पाँच दिन देना होता है। तो दोस्तों, इसके डोसेज में चेंज भी हो सकता है। कभी कभी 200 मिली सुबह और 200 मिली शाम को भी दिया जाता है। वो डिपेंड करता है पशु के कंडीशन के ऊपर कि पशुओं को ऊर्जा की ज़रूरत कितनी है। कभी कभी दोस्तों ये लिक्विड आप अगर दूध बढ़ाने के लिए देना चाहते हैं आपके पशुओं का तो 100 मिली डेली आप दे सकते हैं। 10 से 20 दिन आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो लिक्विड है Enerdyna Advance एक बहुत ही बेहतरीन लिक्विड है और इसके रिजल्ट्स भी बहुत ही बेहतरीन है। कई पशुपालक लोगों ने इसका इस्तेमाल किया होगा और कई पशुपालक लोगों को इसके जो रिजल्ट्स है वो काफ़ी अच्छे मिले होंगे। तो दोस्तों, ये था Enerdyna Advance liquid के बारे में आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा यह आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके बताइए। हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।